हलो स्टूडन्स, चलिए शुरू करते हैं स्ट्रिस्टी हिंदी पार्ट माला पाच आज हम पार्ट छे छोटा जादुगर रिवाइज करेंगे हम लोगोंने पहले पढ़ चुका है मैं बहुत छोटे से मतलब बहुत छोटा सारांस बता देती हूँ ठीक है ताकि एक बार रिविजन हो जाए फिर हम लोग वश्यरंस को रिवाइज कर लेंगे प्रस्तूत कहानी में लेखा के ऐसे लड़के की मदद करता है जो हालात के समक्ष मजबूर था परन्तु वो महनत वो संगर्स के द्वारा जीवन जीना चाता है तो चलिए देखते हैं पाठ का सारांस क्या है प्रस्तूत पाठ हमारी पाठे पुस्तक स्रिस्टी हिंदी पाठ माला में संकलित है छोटा जादुगर बारह साल का बच्चा है जिसके पिता देश की खातिव जेल में है और उसकी मा बिमार है वह परिश्रमी है इसलिए जादु का खेल दिखा कर अपनी जीवी का चलाता है पैसे के अभाव में उसे अस्पताल से निकाल दिया गया है एक दिन सड़क के किनारे वही जादुगर खेल दिखाते वे उदास मूद्रा में लेखक को दिख पड़ता है पूछने पर पता चलता है कि उसकी मा की अंतिम घड़ी समिप है लेखक छोटे जादुगर को जोपड़ी में लेकर आते हैं उसी समय उसकी मा धम तोड़ देती है सारा संसार उनके सामने धूमिल पड़ जाता है तो बच्चों हम इस कहानी से यह सीख पाते हैं कि हमें परिश्रमी होना चाहिए बुद्धी का सही उपयोग करना चाहिए स्वालंबी होना चाहिए मात्री प्रेम होना चाहिए हमें आत्म गौरव का संदेज भी दिया गया है इस पाठ के द्वारा ठीक है? चलिए हम अब कठीन शब्दों को पढ़ ले चलिए देखते हैं सब्द अर्थ कार्निवाल मेला कार्निवाल मेला दवादारू इलाज दवादारू इलाज विशाद दुख विशाद दुख विनोद हसी मजाग आकर्षित किसी की और खीचना आकर्षित किसी की और खीचना कलनाद खुशी की आवाजें शोर जीविका रोजी रोटी रंग मंच अभिनाय का मंच अविचल अचल स्थिर आँख बदल गई यह एक मुहावरा है मन बदल गया मन का बदल जाना तिरशकार अपमान बच्चों आपको सभी कठिन शब्दों को फिर से अपनी क्लासवक हिंदी की क्लासवक कॉपी पर लिखना है और याद करना है ठीक है? चलिए आगे देखते हैं अभ्यास से मौखिक लड़के की पिता जेल में क्यों थे? प्रश्ण है लड़के की पिता जेल में क्यों थे? लड़के की पिता जेल में देश की खातिर थे तो मौखिक है आप छोटा आंसर लिख सकते हैं लड़के की पिता जेल में क्यों थे? लड़के के पिता देश की खाते जेल में थे। दूसरा प्रश्न है छोटा जादुगर जादु का खेल दिखाने कहां गया था। तीसरा प्रश्न है छोटा जादुगर आपको कैसा लगा? छोटा जादुगर मुझे इमानदार और परिश्रमी लगा। छोटे जादुगर ने अपनी मा का इलाज कैसे करवाया? ठीक है बच्चों आप इसी के साथ पूरा ये सब्द अर्थ और मौखिक प्रश्नूत्तर को अभ्यास कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में हम लिखित प्रश्नूत्तर करेंगे। ठीक है? प्रश्नूतर करेंगे।